हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल आप में चलो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाए सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे साथ और हमारे आप चैनल के ब्लॉग पर भी वीजिट कर सकते हैं जिसका आज हम आपको बताने जा रहे हैं SSC MTS का जो फाइनल रिजल्ट होने के बाद जो एलोकेशन हो रहा था फाइनली जो है कि नॉर्थ इस्ट रिजन काफी आ गया है जो की काफी दिनों से जो है कि यह मतलब चल रहा था इसू कि कब आएगा नहीं आएगा तो फाइनली जो है आज ही जो है इसकी एलोकेशन जो है जारी कर दी गई है और इसके बाद यानि इसके नॉर्थ इस्ट रिजन के बाद लगभग जितने भी डिपार्टमेंट से जितने भी डिपार्टमेंट से सबों का जो है कि एलोकेशन लगभग लगभग समाप्त हो चुका है अब जो है आप लोग के सामने आ चुका है तो आए देख लेते हैं एलोकेशन को क्या कैसे हैं सबसे पहले देख सकते हैं यहां पर जो है कि यह आप नोटीस है जिसमें दिया गया है कि फाइनल जल जोए की 28 एप्रेल को जोए की रिलीज किया गया था उसके बाद जोए कि अच पर दर टोटल नमबर ऑफ 39 एंड़ेस पर टेनिंग तो नौर्ट इस रिजन आप बिन ज़्लेक्टेड ऑट फिच थर्टी टू केंड़ेट हैं बिन सेलेक्टेट पर इस पर टेनिग तु दिस रिजन और अरुणाचल पर देश दो असाम मनिपूर मेगाले नागालेंड और रेस्ट अपितना मतलब लगववग लगवग जो है की यह सारा जो की कैटेग तो आगर आप देख लेंगे तो अरुनाचल परदेश में लगभग तोटल सीट्स वहाँ पर था और असम में जो है कि लवब शिक्स्टी वन जो है की वैकेंसी शिक्स्टी शिक्स्टी ती लेकिन रिकमेंडेशन जो है कि कैंडेट्स का शिक्स्टी वन किया गया है ठीक है वहाँ पर कुछ जादे नीट्स होंगे तो उन्होंने एक्स्ट्रा जो है की लगता रिकमेंडेशन कर दिया उसी तरह से वैकेंसी यहां तेरह थे तो मनीपूर में चौदा रिकमेंड हो गया है यहां देख सकते हैं मेगाले का आप देख सकते हैं लगभग शिक्स्टी सेवन डिकमेंडेट थी और शिक्स्टी सेवन वेकेंसी तो यह उसका हो गया फिर मिजोरम का देख लीजिए नौ टोटल नाइन सीट्स है उसी तर नागालेंड का cerkya लेकिन सभार तो Centralise यह इस्वार Centralised वकेंसी है तो उस हिसाब से तो मतलब इसा नहीं है कि जो लोग वहां से भरे होंगे वही इसमें बहुत लोगi जिनका नॉर्थ इंडिया से भी होगा जिनका वेस्ट इंडिया से भी होगा सभी लोग जो है कि इस बार जाएकि मेरिट बाइज बनाए तो सभी लोग का सभी जगह रोटेट करेगा तो यह किनी का कहीं भी जैकि वह मतलब सीट अलट हो सकती है उसी तरतर पूरा में 42 आप लोग फिर से बता देता हूँ क्योंकि लोग इसके बाद comment जरूर करेंगे इस वीडियो, क्या है वी, बहुत इक बता देशनल्पनों में बताता हूँ यह जो हता है उसका कृछक्ता में होगा तो वह लोग क्या करते है जितने भी वैकेंशी जो इंटेंड करके जो एक साथ बैजी जाती है उसको जो ही है कि मतलब वही जो है वैकेंसी को नॉमिनेट करता है इसलिए वहाँ पर निउ देली दिया जाता है, यह निउ देली है हेड़कॉर्टर हो जाता है, और उसी के माध्यम से जो है की, वहीं से आपका सारा प्रोसेस होगा, यानि अगर आप इस डिपार्टमेंट को अगर आप जोईन करते हैं, तो आपका सारा प्रोसेस जो भी होग वह नियू देली से सभी चीज होगा वही जो है कि decide करेगी इसलिए नियू देली होता है कभी कभी देखते हैं बहुत सारे जैसे आर्केलोजिकल सर्वेफ इंडिया में भी देखेंगे बहुत सारा लोग का नियू देली होता है तो confusion मत हो यह आपकी posting वहीं लगेगी जिस state में मेरिट के हिसाब से आपका selection हुआ है आपकी जोब वहीं लगेगी वहीं पर आपका जो है की posting होगा ठीक है उसे प्रिंसिपल एकॉंटेंट जेनरल इटानगर और नाजर प्रदेश यह भी बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है उसका माइक्रो स्मॉल मसमी जिसको बोलते है यहां पर इतने सारे की जादे नहीं है तो उसमें आपको टोटल 27 टोटल जो है कि इतने ही जादे सीट्स भी नहीं है असम में देख लीजै अग्रिकल्चर फार्मर्स का है और टीनोजिकल सर्विफ इंडिया का डिपार्टमेंट जो कि इस बार सबसे जादे अगर देखा जाए तो सबसे जादे जो है कि यह यह अपका हुआ है ठीक है तो यह अपका सेंटर्ड पर्परुस और और तो आर्केलोजिकल सर्व 8 uso का जो है वीडियो में जल्ड से जल्ड आप लो के भीच लाओंगा उसमें क्या है कया है की सबसे ज्याद यह डिपार्टमेंट लोचेट हुई है मेरे इसाब से वह पहला आर्केलोजिकल सर्वेफ इंडिया है उसका साथ इंकम टेक्स से उसका ऑडिट का जो है ऑडिटर का है मतलब कैग कैग एजी ओफीस इसमें सब जाद है जिसमें कि आपको उसी में प्रिंस्पल एकाउंट जेनरल है सब्सक्राइब जो है जो सब्सक्राइब जो है कि जल से दल वीडियो लाएंगे यहां पर बहुत सार आपको मिल जाएगा यह आपको पर इन्टिगेट किया गया है उसी तरह मनीपूर में देख लेंगे मनीपूर में भी एजी ओफीस यह देखी यहां पर है उसका प्रेस इंफ्रमिशन भी यह फिर में घाले में बहुत साफिस है उसके बाद आपका इंपोर्टेंट इपार्टमेंट है उसके बाद जोलोजिकल सरफ इंडिया फिर मीजोरम में मीजोरम में भी डाक्रव सेंसर से यह पर से अब देख लिए क्या है कुछ यहां पर नोटी से एलोकेशन ऑफ फॉलॉइंग केप्ट ऑन होल्ड पेंडिंग डिसीजन ऑफ एक दो तीन चार चार केंडिडेट्स है जिनका की यह जो की पेंडिंग कर दिया गया है लोकेशन क्यों क्योंकि आपको पता है कि लगा किया तो उसी में से लोग भी होंगे जिनका की जो एकी तत्काल जाएक्ट में किया गया है और इससी के पास है तो इसना की पर कोई डिसीजन लेगी तो मैं आपको जैकि फिर इन्फॉर्म करूंगा कि इसमें क्या हुआ नहीं वह और फिकेशन कर रही है वह वेरिफिकेशन कर वह थोड़ो जो कि सारा चीप प्रोफेस कर रही है कि जो कैंडिएट्स आए थे जन्यून थे या क्या थे नहीं थे उन पर उनको सक है या जो भी कंप्यूजन है उसको चेक कर है उसके बाद जो है कि उसको वह एलोट करेंगे तो होगा नहीं तो फिर उनका अपना एक्षन जो भी होगा वो लेंगे ठीक है उसके बाद यहां पर दिया है कैनिडेट को किस तरह मेरिट में लाया गया आपको पता है मेरिट और में वलाने का वही है वही पुराना तरीका रैंक के इसाफ जो है कि जितने भी लोगों को मिला है उनका सभी का जो है कि आपको यहां पर नयाम मिल जाएगा रैंक मिल जाएगा उसके बाद कैटेगरी मिल जाएगा और यहां पर CP भी मिल जाएगा प्रवीजिनल पर मत होएगा पर भी ब्रोब्लम नहीं होगा फोड़ा की ठीक ठाक हो जाएगा उसके लिए पर पूरा जो है कि आपका दे दिया गया है किनका किस इसका लिस्ट का अपको यहां पर दे दूंगा यह मतलब दिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जह है कि मैं दे लोकेशन भी देख सकते हैं तो आप कॉंगरेचुलेशन सभी को जिनको जिनको अपना डिपार्टमेंट मिल गया है और आई होब कि उनलों का जल से जल प्रोसेस है वह भी सुरू हो जाएगा ज्यादे तर डिपेंड करता है डिपार्टमेंट पर डिपार्टमेंट जितनी ज तो जहां पर आप लगभग नौर्थ इस लिजन का होने के बाद लगभग जितने भी डिपार्टमेंट जो लोकेशन थे अब खत्म हो चुके हैं सभी का अलोकेट हो गया है तो जल्दी जो है कि डोजियर वगएरा भी भेजा जाएगा नमिनेशन लिस्ट आएगा और फिर जो जादे तर जादे डिपार्टमेंट जिनको एलोट हुए है उनके लिए खासकर तो बस इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजेगा शेयर भी कर दीजेगा ताकि सभी को पता चल जाके जो जो भी नौर्थ इस लिजन से जिन